अस्सलाम वालेकुम, this is Aleem from Skills Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Internal Linking को। तो Internal Linking के बेसिकली दो तरीके हैं, एक कॉन्टेक्चुअल बेस्ड Internal Linking इस तरीके की, इस तरीके की, और दूसरी है ये चीज़, ये एग्जैक्ट मैच Internal Linking। तो ये बेसिकली इस तरीके से काम करती है कि हम रिलेटेड लिख के स्पेस डाल के आगे आर्टिकल का एग्जैक्ट नेम एग्जैक्ट कीवर्ड के साथ और उसे फिर Internal Linking कर देते हैं पोस्ट के साथ। तो आप देख सकते हैं ये हर 10-15 लाइंस बाद यहाँ पे ये नीचे दिया गया है, यहाँ पे भी। तो बेसिकली ये दोनों तरीके आपको यूज़ करने पड़ते हैं Internal Linking के लिए। पर्सनली तौर पे मैं यहाँ साइलो का भी ख्याल रखता हूँ, मतलब जिस कैटेगरी का आर्टिकल हो सिर्फ उस कैटेगरी के रिलेटेड जो पेजेस हैं उनके साथ लिंक करता हूँ। तो ये जो कॉन्टेक्चुअल होती है इसमें तो बंदा किसी भी पेज को इंटरनल लिंक कर लेता है, लेकिन जो इस तरीके की होती है एग्जैक्ट, इसमें सिर्फ जो आपके साइलो के रिलेटेड हो सिर्फ उन्हें इंटरनल लिंक किया जाता है। तो वीडियो देखने के शुक्रिया, उम्मीद है आपको न्यू चीज़ें सीखने को मिली होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।